सुप्रभातम। Adityam sanskrit के इस क्लास में आपका स्वागत अभिनंदन है। आज हम लोग संस्कृत गद्यांश का अध्ययन करेंगे, अपठित संस्कृत गद्यांश। मैट्रिक परीक्षा में तेरह अंक का गद्यांश आता है, जिसमें सात अंक वाला हम दो गद्यांश का आप लोगों को अध्ययन करा दिए हैं। अब एक जो छः अंक का जो ब होता है, जैसा कि मैट्रिक का हमारा प्रश्न पत्र होता है, पचास नंबर का ऑब्जेक्टिव बनाते हैं और ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ बनाने के बाद जो ही विषयनिष्ठ का आरंभ होता है उसका प्रथम प्रश्न होता है संस्कृत गद्यांश, और वह तेरह अंक का होता है। अ गद्यांश सात अंक का होता है, उसका वीडियो में गेस आपको प्रदान कर दिया हूँ। अब हम ब गद्यांश, दो गद्यांश बताएंगे इसमें और इसका अध्ययन कर रहे हैं। ये कैसा होगा, यहाँ प्रश्न ऐसे ही लिखा हुआ मिलेगा कि अधोलिखित गद्यांशों को पढ़कर उन पर आधारित दिए गए प्रश्नों के उत्तर निर्देशानुसार लिखें। जो भी गद्यांश है वह अपठित है, उस गद्यांश को बढ़िया से पढ़ना है, समझना है और उन पर आधारित जो दिया गया प्रश्न है निर्देश के अनुसार उत्तर लिखना है। इस बात का ध्यान रखें। आप इस चैनल पर नए हो अवश्य सब्सक्राइब कर लें और भी जो मैट्रिक परीक्षा देने वाले इस वर्ष छात्र हैं उन्हें भी इस वीडियो को शेयर करें, वह भी लाभान्वित हों। आइए अब हम इस गद्यांश का अध्ययन करते हैं। वह यहाँ लिखता है कि महात्मा गांधी भारतस्य राष्ट्रपिता कथ्यते। सबसे पहले गद्यांश को बढ़िया से पढ़ना है, पढ़ के उसके अर्थ को समझना है। क्या लिख रहा है? महात्मा गांधी भारतस्य राष्ट्रपिता कथ्यते। महात्मा गांधी भारत के राष्ट्रपिता कहलाते हैं। तस्य जन्म, उनका जन्म गुजरात राज्यस्य पोरबंदर नामक स्थले अभवत्। उनका जन्म गुजरात राज्य के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। एकदम वीवीआई है, इंपॉर्टेंट है इस वर्ष का गद्यांश। तस्य जन्म गुजरात राज्यस्य पोरबंदर नामक स्थले अभवत्। तस्य मीन्स उनका जन्म गुजरात राज्यस्य गुजरात राज्य के पोरबंदर नामक स्थले पोरबंदर नामक स्थान पर अभवत हुआ था। पढ़ लिए दो वाक्य। महात्मा गांधी भारत के राष्ट्रपिता कहलाते हैं। उनका जन्म गुजरात राज्य के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। आगे देखते हैं, लिखता है कि तस्य पिता करमचंद माता च पुतलीबाई आस्ताम।
तस्य पिता करमचंद, उनके पिता करमचंद गांधी, माता च पुतलीबाई आस्ताम, और उनकी माता पुतलीबाई थी। उनके पिता का नाम करमचंद गांधी और माता का नाम पुतलीबाई था। किसके? महात्मा गांधी के। महात्मा गांधी के पिता का नाम करमचंद गांधी और माता का नाम पुतलीबाई था। गांधिनः, बढ़िया से समझेंगे ताकि इसी पर आधारित प्रश्न होगा। गांधिनः बाल्य नाम मोहनदास आसीत्। गांधिनः बाल्य नाम, गांधी जी के बचपन का नाम मोहनदास था। गांधी जी के बचपन का क्या नाम था? मोहनदास। कस्तूरबा नामधेया महित्या सह अस्य विवाह, महिल्या होगा यहाँ, महिल्या, यहाँ आधा ल होगा। कस्तूरबा नामधेया महिल्या सह, कस्तूरबा नाम की महिला के साथ अस्य विवाह अभवत, इनका विवाह हुआ था। कस्तूरबा नाम की महिला के साथ इनका विवाह हुआ था। सत्यम अहिंसा लोक सेवा च अस्य जीवनस्य प्रमुखाः आदर्शाः आसन। लिख रहा है यहाँ कि सत्यम सत्य, अहिंसा, लोक सेवा च और लोक सेवा, सत्य अहिंसा और लोक सेवा अस्य जीवनस्य इनके जीवन का प्रमुखा आदर्शाः आसन, प्रमुख आदर्श थे। सत्य, अहिंसा और लोक सेवा इनके जीवन के प्रमुख आदर्श थे। सह बिना रक्तपातम, वह बिना रक्तपात के अहिंसात्मक सत्याग्रहेण, अहिंसात्मक सत्याग्रह द्वारा भारत देशम स्वतंत्रम अकरोत्, भारत देश को स्वतंत्र किए। बहुत बड़ी चीज है यह कि सत सह बिना रक्तपातम अहिंसात्मक सत्याग्रहेण, वह बिना रक्तपात के, वह बिना रक्तपात के, रक्तपात कब होता है? जब मार्च होता है, लड़ाई होती है, तो बिना लड़ाई के, बिना रक्तपात के अहिंसात्मक सत्याग्रहण, अहिंसात्मक सत्याग्रह द्वारा भारत देशम स्वतंत्रम अकरोत्, भारत देश को स्वतंत्र किए। अब हम लोग गद्यांश पढ़ लिए, इसी गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। गद्यांश को बढ़िया से बिल्कुल समझ जाना है। एक बार सिर्फ हिंदी अर्थ को हम इसके बता देते हैं, आप पुनः एक बार ध्यान से सुन लें और प्रश्नों का उत्तर अपने से लिखने का प्रयास करें। महात्मा गांधी भारत के राष्ट्रपिता कहलाते हैं। उनका जन्म गुजरात राज्य के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। उनके पिता करमचंद और माता पुतलीबाई थीं। गांधी जी के बचपन का नाम मोहनदास था। कस्तूरबा नाम की महिला के साथ उनका विवाह हुआ था। सत्य, अहिंसा और लोक सेवा इनके जीवन के प्रमुख आदर्श थे। वह बिना रक्तपात के अहिंसात्मक सत्याग्रह द्वारा भारत देश को स्वतंत्र किए। अब हम लोग जब पढ़ लेंगे तो ठीक एकदम एग्जामिनेशन में ऐसा ही इस पर आधारित क्वेश्चन होगा। जो इतना क्वेश्चन हमको ये दिख रहा है, ऐसा ही क्वेश्चन हमको मैट्रिक परीक्षा में भी मिलेगा।
क प्रश्न जो होगा वो कहेगा कि एक पदेन उत्तरत, दो क्वेश्चन होंगे, दो प्रश्न होंगे जिनका उत्तर आपको एक एक पद में देना है। इस बात का सदैव ध्यान रखना है, एक पदेन उत्तरत यानी आपका उत्तर जो होगा वह एक शब्द में होना चाहिए और वह एक एक अंक का होता है और इस प्रकार आपको जो है दो अंक मिलते हैं यदि दोनों सही होता है तो। जैसे इस पर आधारित जो पहला प्रश्न है वह लिखता है कि गांधिनः जन्म कुत्र अभवत्। गांधिनः जन्म कुत्र अभवत्, गांधी जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो अभी हम लोगों ने पढ़ा है गांधी जी का जन्म कहाँ हुआ था, पोरबंदर में हुआ था। तो एक शब्द में हम उत्तर क्या लिख देंगे, पोरबंदर है। यहाँ लिखा है मैंने, यहाँ लिखा है ना, गांधी जी का जन्म कहाँ हुआ था वो पूछ दिया एक पदेन, यहाँ पूछ रहा है ना कि गांधी न जन्म कुत्र अभवत्, गांधी जी का जन्म कहाँ हुआ था। और आपको उत्तर एक शब्द में लिखना है तो एक शब्द में सिर्फ क्या लिख देंगे, पोरबंदरे यानी पोरबंदर में। तो अब आपको एक नंबर मिलेगा। मैट्रिक परीक्षा में अक्सर बच्चे हमारे करते क्या है, पूरे वाक्य में उत्तर लिख देते हैं। ऐसा कदापि नहीं करें, एकदम निर्देश के अनुसार ही आप परीक्षा में उत्तर लिखें। दूसरा प्रश्न है हमारा, गांधी महोदय से माता का आसित, गांधी महोदय के माता का नाम क्या था? अभी पढ़ा हम लोगों ने, पुतली बाई। पिता का नाम करमचंद और माता का नाम पुतली बाई। तो माता का नाम पूछ रहा है एक शब्द में, तो सिर्फ माता का नाम लिख देंगे पुतली बाई, जैसा मैंने यहाँ लिख दिया है। अब जो ख प्रश्न होगा हमारा, ई कहता है कि पूर्ण वाक्य न उत्तरत। अब इसका उत्तर आपको पूर्ण वाक्य में देना होता है और वह एक प्रश्न का उत्तर दो अंक का होगा, दोनों लिखेंगे चार नंबर मिलेगा। इस प्रकार चार और दो छः नंबर का ये ब गद्यांश होता है। तो पूर्ण वाक्य वाला देख लेते हैं। पूर्ण वाक्य यहाँ लिखता है कि गांधी महोदय से जीवन से आदर्शाह के आसन। गांधी महोदय से गांधी, प्रश्न को बढ़िया से समझना है और लिख रहा है कि गांधी महोदय से गांधी महोदय के जीवनस्य जीवन के आदर्शाह मीन्स आदर्श के आसन कौन थे, गांधी महोदय के जीवन के आदर्श कौन थे। तो यहाँ मैंने इसका उत्तर लिखा है, आप उस गद्यांश में भी देख सकते हैं। गांधी महोदयस्य जीवनस्य आदर्शा सत्यम अहिंसा लोक सेवा च आसन। गांधी महोदय के जीवन के आदर्श सत्य, अहिंसा और लोक सेवा थे। यहाँ भी आप देख सकते हैं गांधी महोदय से, यहाँ लिखा है ना, यहाँ देखिए लिखा है प्रमुख आदर्श आसन। प्रमुख आदर्श कौन थे भाई? तो सत्यम अहिंसा लोक सेवा च अस्य जीवनस्य प्रमुखा आदर्शाः आसन। अब प्रश्न के अनुसार हमको उत्तर लिखना है तो यहाँ हमने लिख दिया है कि गांधी महोदयस्य जीवनस्य आदर्शाः सत्य अहिंसा लोक सेवा च आसन। इस प्रकार आप लिखेंगे।
यानी प्रश्न के अनुसार उत्तर लिखेंगे। और ख का दूसरा प्रश्न है हमारा कि गांधी महोदय कथम भारत देशम स्वतंत्रम अकरोत्। गांधी महोदय कैसे भारत देश को स्वतंत्र किए थे, वह भी हम लोगों ने अंत में पढ़ा था उस गद्यांश के। और यहाँ इसका उत्तर मैंने लिख दिया है कि गांधी महोदय रक्तपातम बिना अहिंसात्मक सत्याग्रहेण भारत देशम स्वतंत्रम अकरोत्, जिसका उत्तर यहाँ है। तो इस प्रकार से हम लिखेंगे। गांधी, प्रश्न ही है कि गांधी महोदय गांधी महोदय कैसे भारत देश को स्वतंत्र किए। तो अभी अंतिम वाक्य जो आपके गद्यांश का है उसको हम लोगों ने पढ़ा था यहाँ कि सह बिना रक्तपातम, यहाँ पढ़े हैं ना कि सह बिना रक्तपातम अहिंसात्मक सत्याग्रहेण भारत देशम स्वतंत्रम अकरोत्। तो सह के जगह पर गांधी महोदय जोड़ देना है और वही काम मैंने भी यहाँ किया है जो आप उत्तर में देख सकते हैं। यहाँ मैंने लिख दिया है कि गांधी महोदय रक्तपातम बिना अहिंसात्मक सत्याग्रहेण भारत देशम स्वतंत्रम अकरोत्। थोड़े से समझदारी की आवश्यकता है। जितने ये प्रश्न होंगे गद्यांश वाले, ये तेरह नंबर तो हमारा बिल्कुल नहीं छूटना चाहिए, क्योंकि इन प्रश्नों का उत्तर इसी गद्यांश में है। थोड़ा सा अपने बुद्धि का सदुपयोग करना है, खोज लेना है और खोज के एक शब्द में पूछ रहा है तो एक शब्द में लिख देना है, एक वाक्य में कह रहा है तो हमें एक वाक्य में उस प्रश्न का उत्तर लिख देना है। और इस प्रकार से हमें सात और छः तेरह नंबर मिल जाएंगे। एक और गद्यांश हम जो है आप लोगों को प्रदान करेंगे जो मुझे महत्वपूर्ण लग रहा है। इस वीडियो में मात्र इतना ही। अच्छा लगा है अवश्य लाइक कीजिएगा। यदि कोई समस्या समझ में नहीं आता है या संस्कृत से संबंधित कोई बात आपको जाननी है तो आप अवश्य मुझे कमेंट करें, मैं उसका समाधान करने का पूरा प्रयास करूंगा। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामना।